Hello everyone, my name is Gaurav, welcome to the WsCube Tech. WsCube Tech में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, हमारी AutoCAD की सीरीज चल रही है और इस AutoCAD की सीरीज के अंदर आज हम डिस्कस करने वाले हैं XLINE को। XLINE जो कमांड है वो किस तरह से यूज किया जा सकता है, इसका यूजेस क्या है और यहाँ पर किस तरह से यहाँ पर AutoCAD के अंदर यूज करेंगे, ये सब हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो देखिए बेसिकली इसका जो पर्पस है, XLINE का जो कमांड का जो पर्पस होने वाला है वो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप किसी मैप बनाना चाह रहे हैं, किसी भी हाउस का मैप बनाना चाह रहे हैं या किसी भी तरह का मैप बनाना चाहते हैं, वहां पर आपकी जो लाइन है वो आपकी लाइन पैरेलल होनी चाहिए या फिर आपकी लाइन जो है स्ट्रेट होनी चाहिए वहां पर, या फिर आपकी लाइन के बीच की जो डिस्टेंस होनी चाहिए वो सेम होनी चाहिए यहाँ पर। तो XLINE command का यूज करके आप वहां पर उन लाइन के बीच की जो डिस्टेंस है या फिर उन लाइन की जो लेंथ है वो यहाँ पर पर्टिकुलरली हॉरिजॉन्टल वर्टिकल आप चाहे जिस तरह से रख सकते हैं। देखिए अभी आपको सुनने में थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, लेकिन जब हम AutoCAD कमांड के थ्रू देखेंगे, यहाँ पर AutoCAD के थ्रू समझेंगे, तब आपको यहाँ पर क्लियर हो जाएगा कि XLINE का यूज क्या होने वाला है। तो देखिए XLINE का यूज करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर देखिए शॉर्टकट कमांड है एक्सेल एंटर। जैसे ही आप एक्सेल एंटर करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरह से कमांड बॉक्स दिखेगा और कमांड बॉक्स के अंदर आपको इस तरह से कुछ कमांड देखने को देखेंगे मिलेंगे। Specify first point of the horizontal vertical bisect angle bisect and offset यहाँ पर दिखेगा। फिर उसके बाद बात करेंगे specify through the point, specify through the point हमें सेकंड पॉइंट देना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पर आपके थ्रू द पॉइंट आगे चलता रहेगा या फिर आप इसे रिटर्न करना चाहेंगे तो रिटर्न भी हो जाएगा। तो देखिए हम चलते हैं AutoCAD में और AutoCAD के थ्रू समझते हैं कि XLINE command को किस तरह से ड्रॉ किया जा सकता है और इसका बेसिकली पर्पस क्या होने वाला है। तो देखिए चलते हैं AutoCAD के अंदर। तो हम AutoCAD के अंदर आ चुके हैं। AutoCAD के अंदर आने के बाद हमें XLINE command कहां पर देखने वाले मिलेगा। देखिए आपके पास जो ड्राइंग टैब है, इस ड्राइंग टैब को जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास ड्राइंग टैब ओपन हो जाएगा। इस ड्राइंग टैब के ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए आपके पास जो यहाँ पर लाइन मिलती है वो XLINE मिलती है। तो देखिए बेसिकली XLINE जो है आपकी यूज होने वाली है, XLINE जो है आपकी minus infinite to plus infinite के बीच में जो आपकी लाइन बनने वाली है वही आपकी यहाँ पर XLINE command होने वाला है। अब जरा देखिए यहाँ पे शॉर्टकट कमांड का यूज करें तो यहाँ पे शॉर्टकट कमांड है एक्सेल एंटर। तो एक्सेल एंटर करते ही आपके XLINE command enter enable हो जाएगा। अब यहाँ पे देखा गया जाएगा कमांड पॉइंट में यहाँ पे देखेंगे तो कमांड लाइन में आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है स्पेसिफाई अ पॉइंट और यहाँ पर ब्रैकेट में कुछ दे रखा है। इसको वन बाय वन सीखेंगे, लेकिन पहले बात करते हैं स्पेसिफाई अ पॉइंट के बारे में कि हमें एक पॉइंट देना पड़ेगा यहाँ पर स्पेसिफाई। तो देखिए मैं यहाँ पर सबसे पहले एक पॉइंट दे देता हूँ, तो ये मैंने यहाँ पर पॉइंट डिफाइन कर दिया। अब पूछा जा रहा है स्पेसिफाई सेकंड पॉइंट, तो स्पेसिफाई सेकंड पॉइंट देने का मतलब क्या हुआ यहाँ पर कि आप यहाँ पर ये जो लाइन ड्रॉ करने जा रहे हैं या आपकी जो एक्स लाइन है वो यहाँ पर ड्रॉ करने जा रहे हैं, तो वहां पर किस तरह से करने जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने सेकंड पॉइंट दे रखा है, क्लियर। तो आपको समझ में आ रहा होगा ये जो लाइन बन रही है आपकी minus infinite to plus infinite के बीच में जो लाइन बन रही है वो यहाँ पर दिख रही है आपको। अब देखिए यहाँ पर यदि आप इस लाइन को हटाना चाहते हैं तो यहाँ पर यदि आप एंटर क्लिक करते हैं तो आपकी लाइन यहाँ से रिमूव हो जाएगी, आपकी केवल एक और एक सिंगल लाइन बचेगी। लेकिन आप चाहते हैं कि यहाँ पर आपकी मल्टीपल लाइन ड्रॉ हो तो आपके यहाँ पर वापस यहाँ पर जाइए। देखिए आप चलते हैं वापस, तो देखिए हम यहाँ पर चलते हैं XLINE के अंदर। तो XLINE के अंदर कमांड के अंदर यूज किया हमने क्या, ये specify first point, specify other point, specify other point दे दिया।
अब आप चाह रहे हैं अदर लाइन को यूज करना, तो आपने जहां पर स्पेसिफिक फर्स्ट पॉइंट दिया था उसके अलोंग यहाँ पर आप मल्टीपल लाइन को यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पर दिख रहा है। क्लियर? तो देखिए यहाँ पर minus infinite to plus infinite के बीच में आप मल्टीपल लाइन को ड्रॉ कर सकते हैं और उनका यूजेस कर सकते हैं जब आप ड्राइंग की मैपिंग कर रहे होंगे। क्लियर? देखिए ड्राइंग की मैपिंग के लिए आपको समझाना चाहूँ तो देखिए यहाँ पर जब हम xline command को यूज करते हैं, देखिए xline command को यूज करने पर देखिए जरा देखिए यहाँ पर आपके पास कुछ मैप बन रहा है। इस मैप के अलोंग आप क्या करना चाहते हैं, minus infinite to plus infinite तक एक लाइन ड्रॉ करके उसके बीच में आप मैप बनाना चाहेंगे तो आपका जो मैप बनने वाला है वो एग्जैक्टली क्लियर बनने वाला है। क्लियर? अब जरा देखिए यहाँ पर हमने xline command को यूज किया तो xline command के थ्रू आपकी जो लाइन क्रिएट हुई है वो यहाँ पर रैंडमली क्रिएट हुई है। यहाँ पर कोई मेजरमेंट नहीं लिया गया है, कोई एंगल नहीं लिया गया है, ना ही हॉरिजॉन्टल है ना ही वर्टिकल है, कुछ भी नहीं है यहाँ पर। लेकिन हम चाहते हैं यहाँ पर एक प्रॉपर मेजरमेंट के साथ इस एक्स लाइन को यूज करना। तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं, प्रॉपर मेजरमेंट के साथ इस लाइन लाइन को यूज करना चाहते हैं तो सिंपल सा एक्स लाइन एंटर करना है। अब यहाँ पर बात करें अगला पॉइंट जो आपके पास ऑप्शन आ रहे हैं वो यहाँ पर आया है एच ओ आर मतलब हॉरिजॉन्टल हो गया, वी ई आर मतलब वर्टिकल हो गया, ए एन जी मतलब एंगल के साथ आप देना चाहते हैं, बाइसेक्ट मतलब एंगल बाइसेक्ट करना चाहते हैं यहाँ पर, या फिर आगे आपके पास जो अगला ऑप्शन है वो है यहाँ पर ऑफसेट कमांड। देखिए जब हम मॉडिफाई कमांड को यूज करेंगे तो वहां पे भी हमें ऑफसेट कमांड देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पर हम केवल एक थोड़ी सी देख लेंगे कि ऑफसेट कमांड को किस तरह से यूज किया जा सकता है। फिर आप ऑफसेट कमांड को जब आप बहुत अच्छे ढंग से समझ पाएंगे तो यहाँ पर इस कमांड को भी आप बहुत अच्छे से क्लियर कर ले पाएंगे। अब चलो बात करते हैं यहाँ पर हॉरिजॉन्टल कमांड की। तो देखिए हॉरिजॉन्टल कमांड के लिए मुझे एच एंटर करना पड़ेगा, तो मैंने एच एंटर कर दिया। एच एंटर करते ही आपकी जो एक्स लाइन है वो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल हो चुकी है। यस, हॉरिजॉन्टल हो चुकी है। अब आप इसे जहां चाहें अपनी इच्छा अनुसार आप इसे रख सकते हैं। क्लियर? आप यहाँ पर देख रहे हैं जहां पे आपको यूज करना है आप उसे यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो ये मैंने xline command का यूज करके यहाँ पर मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन को बना दिया। क्लियर? तो ये मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन को बनाया। अब देखिए xline command का फिर से यूज कर रहा हूँ तो हमारे पास नेक्स्ट है यहाँ पर वर्टिकल। यस, वी ई आर लिखा हुआ है, इसका मतलब मुझे क्या करना है, वी को एंटर करना है, वर्टिकल लाइन ड्रॉ हो जाएगी। तो वी को एंटर करता हूं यहाँ पर, तो जैसे ही मैंने वी को एंटर किया तो देखिए इस बार मेरे क्या हो रहा है, वर्टिकल लाइन ड्रॉ हो रही है। यस, आप देख पाएंगे वर्टिकल लाइन ड्रॉ हो रही है। तो आपको जहां चाहे आप उसे यूज कर सकते हैं, क्लियरली आप इसे यूज कर सकते हैं। एंटर किया। अब देखिए यहां पर आप कैसे सोच रहे हैं कि यहां पर मैपिंग के अंदर किस तरह से यूज होने वाला है। तो जब आप यहां पर ड्रॉ करेंगे मैप बनाना, मतलब क्या कर रहे हैं आप किसी हाउस का मैप बना रहे हैं, नक्शा बना रहे हैं, तो वहां पर आप देखेंगे कि आपके पास क्या होता है, आपके पास एक बेसिस लाइन होती है। उस बेसिस लाइन को यदि आप ड्रॉ करना चाहते हैं एग्जैक्टली यहाँ पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, तो यहाँ पर एक्सेस लाइन का यूज करके आप बेसिकली ड्रॉ कर सकते हैं। क्लियर? तो आप समझ चुके होंगे एक्सेस लाइन का बेसिकली मेन पर्पस क्या है। अब जरा बात करें एक्सेस लाइन के अंदर, एक्स लाइन के अंदर, तो एक्स लाइन के अंदर हमारे पास है अगला है एंगल। तो एंगल के लिए मुझे ए एंटर करना पड़ेगा, तो मैंने ए एंटर कर दिया यहाँ पर। अब जरा बात करते हैं यहाँ पर angle of the X line theta, और यहाँ पर बात की गई है रेफरेंस की। तो जरा बात करते हैं एंगल ऑफ द थीटा की। तो देखिए थीटा की बात करें यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ 25। यस, 25 एंटर किया यहाँ पर। तो देखिए ये जो मेरी लाइन बन रही है वो यहाँ पर बेस लाइन के साथ यहाँ पर एंगल कितना बन रही है, यहाँ पर 45 डिग्री एंगल्स बन रही है। जरा देखिए यहाँ पर बेस लाइन के साथ आपके पास क्या बन रही है, 45 डिग्री एंगल के साथ ही आपकी यहाँ पर लाइन बन रही है। ओके, तो आप समझ चुके होंगे कि किस तरह से एंगल का यूज कर सकते हैं। अब जरा बात करें, हमारे पास अगला पॉइंट था यहाँ पर रेफरेंस का। तो देखिए रेफरेंस को देखिए यहाँ पर, तो रेफरेंस क्या है जरा देखिए यहाँ पर। तो मैंने क्या किया है यहाँ पर बेसिकली देखिए यहाँ पर मैंने क्या है एक्सेल एंटर कर दिया है यहाँ पर। जरा देखिए एक्सएल एंटर किया है यहाँ पर। एक्सेल एंटर करने के बाद मैं जा रहा हूँ एंगल के अंदर। एंगल के अंदर जाने के बाद मुझे लिखा है रेफरेंस। तो देखिए रेफरेंस लाइन के अलावा मतलब क्या हुआ, यहाँ पर पहले मुझे कोई भी ऐप के पास एंगल बना हुआ है, उस एंगल के अलोंग ही मुझे रेफरेंस, उस एंगल के अलोंग ही मुझे यहाँ पर लाइन को ड्रॉ करना है। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको समझाऊं तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बेसिकली एक लाइन ड्रॉ करना चाहता हूँ। तो देखिए यहाँ पर बेसिकली एक रेफरेंस ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको ड्रॉ कर दिया। उसके बाद बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पे मैं एक लाइन ड्रॉ करने वाला हूँ। यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लेते हैं तो ट्वेंटी, एक काम करते हैं फिफ्टी की कर लेते हैं, और एंगल मैं यहाँ पर दे देता हूँ, एंगल देता हूँ सिक्सटी। तो यहाँ पे मैंने ड्रॉ कर लिया। अब मैं चाहता हूँ कि मेरी जो ये लाइन ड्रॉ हो रही है, यस, अच्छा बहुत लॉन्गेस्ट लाइन हो चुकी है, तो एक काम करते हैं इसको यहाँ से रिमूव, ओके। तो अब जरा देखिए वापस फिर से देखिए यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, वापस लाइन का यूज यूज कमांड यूज करके ट्वेंटी की लाइन का ड्रॉ करूंगा। यहाँ ट्वेंटी एंगल दे दिया है मैंने, फोर्टी फाइव दे देते हैं इस बार, ओके फोर्टी फाइव कर देते हैं। तो यहाँ पे मेरी क्या हो रही है, लाइन कमांड का यूज करके तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, एक लाइन को ड्रॉ कर लिया है। अब मुझे चाहता हूँ यहाँ पर इस रेफरेंस फिगर के अलोंग मुझे यहाँ पर क्या करना है, एक्स लाइन को ड्रॉ करना है। इस रेफरेंस फिगर के अलोंग ड्रॉ करना है, लेकिन मुझे यहाँ पर इसका एंगल नहीं पता है। यस, बेसिकली हमने एंगल के थ्रू बनाया है, लेकिन अभी मैं एंगल भूल चुका हूँ। लेकिन मुझे इस रेफरेंस के अलोंग, मुझे यहाँ पर रेफरेंस लाइन के अलोंग ही मुझे यहाँ पर क्या करना है, एक्स लाइन को ड्रॉ करना है। देखिए बेसिकली किस तरह से कर सकते हैं। तो मैंने क्या है, एक्सएल एंटर किया है यहाँ पर। एक्सएल एंटर करने के बाद बात करें एंगल के अंदर, तो ए एंटर किया है यहाँ पर। ए एंटर करने के बाद यहाँ पर पूछा गया है रेफरेंस, तो रेफरेंस के लिए मैंने आर एंटर कर, रेफरेंस के लिए जैसे ही आर एंटर किया तो यहाँ पे पूछा जा रहा है सेलेक्ट अ लाइन ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे मुझे सेलेक्ट द लाइन ऑब्जेक्ट करना है, मतलब किस रेफरेंस लाइन के अलोंग यहाँ पर मुझे, यहाँ पर मुझे लाइन को ड्रॉ करना है। तो बेसिकली यहाँ पर एंगल के थ्रू बनाना है। तो देखिए मैंने इसके ऊपर एंटर कर दिया। ओके, अब यहाँ पे पूछा गया है enter the angle of the X line is zero degree, या फिर आपके पास कुछ और देना है। मतलब क्या पूछा जा रहा है यार, देखिए यहाँ पर, या आप, क्या आप इस लाइन के अलोंग ही आप अपनी एक्स लाइन को ड्रॉ करना चाहते हैं, या फिर इससे थोड़ा सा एक्सटेंड करके आप लाइन, इस एक्सटेंड एंगल के थ्रू आप इस लाइन को एक्सेस करने वाले हैं। तो बेसिकली हम इसी रेफरेंस लाइन के अलोंग करने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पर जीरो एंटर कर दिया है। तो जैसे ही जीरो एंटर किया है तो जरा देखिए यहाँ पर इसी रेफरेंस लाइन के अलोंग मेरे पास जो है एक्सल लाइन क्रिएट हो चुकी है। जरा देखिए यहाँ पर एक्सल लाइन क्रिएट हो गई। अब मैं चाहता हूँ मेरी ये एक्सल लाइन एक बार यहीं पर यहीं रहे और दूसरी मैं यहाँ रखना चाहता हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ कर दिया और ये कर दिया। क्लियर? तो ये क्या हो गया, मेरे पास जो रेफरेंस फिगर था उस रेफरेंस फिगर के अलोंग मैंने क्या किया है, यहाँ पर मैंने क्या कर दिया है, अपनी एंगल जो आपके एक्स लाइन है उसको मैंने ड्रॉ कर दिया है। क्लियरली आपको समझ में आ चुका होगा। अब जरा चलते हैं हमारे पास अगले जो ऑप्शन है उसके बारे में डिस्कस करें यहाँ पर। तो देखिए अगला जो ऑप्शन यहाँ पर क्या है जरा उसको डिस्कस करें। तो देखिए एक्स लाइन के अंदर जा रहा हूँ मैं।
xline के अंदर गए तो यहाँ पे लिखिए, पहली बात क्या गई थी वर्टिकल की, हॉरिजॉन्टल की, फिर वर्टिकल की, फिर एंगल की हो गई। अब बात करते हैं बाइसेक्ट की। यस, बाइसेक्ट की बात करें यहाँ पर तो बाइसेक्ट किस तरह से यूज किया जा सकता है उसके बारे में बात करें। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक एंगल बनाने जा रहा हूँ। तो देखिए एंगल बना देते हैं यहाँ पर, तो एंगल बना देते हैं। देखिए सबसे पहले मैंने एक लाइन ड्रॉ की है, ओके। अब इसके थ्रू मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक एंगल बना रहा हूँ। तो ये जो एंगल है, मैंने ये एंगल बना दिया है आपका, कुछ रैंडमली बना दिया है 59 का। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक रेफरेंस एंगल बना दिया है। इस रेफरेंस एंगल के अंदर मैं बात करना चाहूंगा एंगल बाइसेक्ट की। तो xline command में गए, फिर उसके बाद मैं जा रहा हूँ बाइसेक्ट के अंदर। तो बाइसेक्ट के लिए बी एंटर किया यहाँ पर। तो स्पेसिफाई, देखिए specify angle vertex of the point. तो यहाँ पे मुझे क्या करना है, जिस एंगल को मुझे बाइसेक्ट करना है उसकी मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, वर्टेक्स को देना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इस पॉइंट को मैंने कर दिया है वर्टेक्स, ये मेरी वर्टेक्स है, ओके। अब वर्टेक्स के करने के बाद अब जरा देखिए यहाँ पे पूछा गया है specify angle starting point, start point, कहाँ से एंगल स्टार्ट हो रहा है वहां पे मुझे स्टार्ट पॉइंट देना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट दे दिया है यहाँ पर। अब जरा देखिए यहाँ पे बोला है स्टार्टिंग एंडिंग पॉइंट के बारे में बात की गई है। तो देखिए एंडिंग पॉइंट कहाँ पर है हमारा, ये रहा हमारे पास एंडिंग पॉइंट हो चुका है क्लियरली। अब जरा देखिए यहाँ पर एंगल को मेजरमेंट करके देखते हैं क्या मेरा ये एंगल बाइसेक्ट हुआ है या नहीं हुआ, ये xline एंगल में बाइसेक्ट कर चुकी है या नहीं कर चुकी है। तो देखिए जरा डिस्कस करते हैं यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर मैं कर रहा हूँ इसके और इन दोनों के बीच का जो एंगल है उसको देखता हूँ यहाँ पर। तो इन दोनों के बीच का जो एंगल बन रहा है मेरे पास वो 59 डिग्री बन रहा है, क्लियर। तो देखिए यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, हमारी जो अगर जो बाइसेक्ट हुआ है एंगल, इसको मुझे मेजरमेंट करना है। तो मैं यहाँ पर मैं लाइन को मेजरमेंट कर रहा हूँ। तो देखिए हमारा जो लाइन एंगल बाइसेक्ट हुआ है वो यहाँ पर कितना हो गया है, 29 का हो चुका है, यहाँ पर बाइसेक्ट करा हुआ। क्लियरली आपको समझ में आ चुका होगा कि बाइसेक्ट करने के बाद जो एंगल हमारे पास बना है वो कितना डिग्री बना है, अप्रोक्सीमेट 29 का बन चुका है। अब जरा देखिए यहाँ पर, तो ये मेरे पास हो गया एंगल बाइसेक्ट। तो हमने देखा यहाँ पर जो हमारे पास xline command है, यहाँ पर हमने एंगल बाइसेक्ट देखा, वर्टिकल देखा, हॉरिजॉन्टल देखा, एंगल देखा, बाइसेक्ट देखा और ऑफसेट कमांड देखा। तो ऑफसेट कमांड के देखिए यहाँ पर बेसिकली यूज जब हम मॉडिफाई कमांड का यूज करने वाले हैं तो मॉडिफाई कमांड जब यूज करेंगे तो वहां पर हम ऑफसेट कमांड को वहां पर देखेंगे और ऑफसेट का बेसिकली वहां पर यूज देखेंगे। तो पहले हम मॉडिफाई कमांड के अंदर जो ऑफसेट कमांड है उसको यूज देखेंगे, उसके बाद यहाँ पर जो ऑफसेट कमांड है इसके बाद भी वापस आएंगे और यहाँ पर देखेंगे कि किस तरह से यहाँ पर xline के अंदर ऑफसेट कमांड को यूज किया जा सकता है। लेकिन पहले आप मॉडिफाई कमांड के थ्रू ऑफसेट कमांड को प्रॉपरली समझ पाएंगे, तब यहाँ पर इस ऑफसेट कमांड को भी यहाँ पर क्लियरली समझ पाएंगे। क्लियर हो गया होगा यहाँ पर किस तरह से आपको यहाँ पर xline command का यूज करना है। देखिए यहाँ पर बात करें xline command के अंदर एक और बात करना चाहूंगा यहाँ पर। तो देखिए xline के लिए मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, बेसिकली यहाँ पर बोला जा रहा है स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट, तो यहाँ पर मैंने एक फर्स्ट पॉइंट दे दिया है यहाँ पर। अब जरा बात करें यहाँ पर देखिए स्पेसिफाई थ्रू द यहाँ पर एंगल यहाँ पर बेसिकली रैंडमली रोटेट हो रहा है, लेकिन मैं यहाँ पे चाहता हूँ एक फिक्स एंगल के साथ यहाँ पर रोटेट हो। तो बेसिकली यहाँ पर एंटर करके यहाँ पर मैं एंगल 45 दे देता हूँ। तो देखिए ये जो एंगल बन रहा है हमारे पास 45 डिग्री की xline command हो चुकी है। क्लियरली आपको समझ में आ चुका होगा यहाँ पर। ओके, अब जरा बात करें यहाँ पर तो देखिए हमारे पास यदि हम किसी एक्स लाइन को एक पर्टिकुलर एंगल के साथ बनाना चाहेंगे तो वहां पर हम एंगल कमांड का यू भी यूज भी कर सकते हैं और हमारे पास जो एक्स लाइन चल रही थी उसका भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली मैं यहाँ पर बेसिकली आप समझ चुके होंगे कि xline command का यूज किस तरह से किया जा सकता है। बड़े-बड़े जो कंस्ट्रक्शंस होते हैं वहां पर xline command का बहुत ज्यादा यूजेस है। जब आप मैपिंग करने जाएंगे तब भी आप यहाँ पर xline command को बहुत ज्यादा यूज दे पाएंगे। तो क्लियर हो गया होगा आपको कि xline command को किस तरह से यूज करना है। आप मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर्स के अंदर, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.